हेलो एर्वन इंडो रोमन ट्रेट के सेकेंड पार्ट में आपका स्वागत है हमें देखते हैं कि रोमन सासक हागस के द्वारा 25 बेजी में एक प्लबती मानसून की खोच जो है हिपालश ने इस बात की खोच की थी कि रोम से भारत जाने के लिए समर मानसून सभसे ज़्यादा सुचबल है और भारत से ने के लिए विंटर मानसून सुचबल है और इस खोज ने भारत और प्रश्मी देशों के बीच लगने वाले यात्रा समय को कम कर दिया था और इस खोज ने भारत और रोम के बीच समुद्रे बैपार को बढ़ावा दिया और इस ट्राइबो के नुसार एजिप्ट से रोज एक बैपारिक जहाज भारत की और प्रस्थान करता था और लगभग वर्स में 120 से ज़्यादा बड़े बैपारिक जहाज प्रस्थान करते थ कुछ इस प्रकार के सिमिलर डेस्क्रिप्शन हमें संगाम लिट्रेचर में भी प्राप्त होते हैं जिसमें पेरियार नदी के तट पर रोमन जहाज जो के रुकने और उन से गोल्ड और वाइन के उतारे जाने तथा ब्लाक पिपर के लोड होने की सुचनाय प्राप्त होते हैं कि हमें साथ शिफ्ट प्राप्त होते हैं और लगभग 400 वर्सों तक भारत और रोम के बीच जो घनिस वेपारिक संबंथ हमें दिखलाई देते हैं और भारत से मुखरों से लगजरियस आइटम का एक्सपोर्ट रोम को किया जा रहा था और प्लिनी अपने नागरिकों क इस बात को लेके निंदा करते हैं कि जो रोमन यूद्स हैं मेल और फिमल दोनों वो हर वर्स दस करोन गोल्ड कौाइन्स भारत की ओर भेजते थे अपने विलास्ता की वस्तू के लिए और इसी प्रकार के विरन कुछ अनवी द्वानों ने भी हमें दिये हैं और रोमन सासक टाइवेरिस के द्वारा जो है भारत और रोम के बीच बैपार को प्रतिबंधित करने के भी हमें उतरन प्राप्त होते क्योंकि उनका यसा मानना था कि भारत और रोम के बीच होने बैपारिक संबंधू के कारण जो है इसका लाव जो है पर्थिया को इंडार के लिए हो र भारतियों के उपर लुटा रहेते हैं और कुछी इसी प्रकार का विवरंट जो है गिबन ने भी दिया है और प्रेडपलस भी इस बात के वो लेख करते हैं कि रोम से दच्छिन भारत में गोल्ड क्वाइन्स बहुत ही जादा जो है निर्यात हो रहे थे इसके अलावा भारती बंदरगाहों, मार्केच, नगरों की भी सुचनाई हमें पराफ्थ होती है यहां पर आप भारत के द्वारा जो है एक्सपोर्ट के जाने वाले वस्तू के सूशी को देख सकते हैं जिसमें हम यह देखते हैं कि डायमंड एक मतपूर एलमेंट के रूप में दिखलाई देता है और उस समय तक भारत इकलोता ऐसा देशता जहां पर डायमंड का उतपाद होता था और उसकी प्रश्चमी देशों में बहुत ही ज्यादा निमाटी यहां पर आप आयात की जाने वाले वस्तू को सुच्छी को देख सकते हैं जिसमें रोमन पॉट्स यानि बरतन वाइन रोमन गर्ल्स फॉर रोमन गोल्ड एं सिन्वक्वाइंस महतुपूर हैं इसक आप रोमन एमफोरे पॉट्स को देख सकते हैं यहां पर और यहां पर कुसानों के द्वारा जारी किये गए इस रिंग में रोमन सास्कू के इमिजेश को भी आप आसानी से देख सकते हैं भारत के प्रमुख बंदरगाहों की बात करें तो वेस्टन पॉट्स पे भी हमें प्राप्त होते हैं इस्टन पोर्स में प्राप्त होते हैं जिसमें बेरी गाजा जिसका बेरी गाजा प्रमुख है तता मुझरिस जिसका वर्तमान नाम पठनम है तता पोडिके जिसका वर्तमान नाम अरिका मेडू है यह प्रमुख बंदरगा थे इस मैप में आप भारत औ रोम के बीच होने वाले बैपारिक मार्गों को देख सकते हैं जो कि प्रमुक बैपारिक मार्ग थे और